हेरो दूस्तू आदित्य एम्बलोग में फिर से आपका एक वार स्वागत हैं बुलंद दर्वाजा उत्तर परदेश के फतेपूर सिक्री में इस्तित हैं बिश्व का सबसे बड़ा दर्वाजा जिसका नाम बुलंद दर्वाजा हैं इसका निर्माड मुबल समराज्य के सबसे महान बादसा अकबर ने साल 1602 इस्वी में करवाया था ए अस्मारत विश्व का सबसे बड़ा दर्वाजा होने के साथ हिंदू और फार्सी अस्थापत्य कला का बेजोड नमुना भी हैं बुलंद दर्वाजे का निर्माड समराट अकबर ने गुजरात पर विजय प्राप्त करने के बाद करवाया था इस दर्वाजे के परविश्वार के पूर्वी तोरण पर आज भी फार्सी में सिलालेक अंकित हैं जो 1601 में दक्कन पर अकबर की विजय अविलेक को सम्बंदित हैं बुलंद दर्वाजे पर बना फार्सी सिलालेक अकबर के खुले विचारों को दर्शाता हैं बुलंद दर्वाजे के तोरण पर इसाम असी से सम्बंदित बाईविल की कुछ पंक्तिया भी लिखी गई हैं इन दिवारों पर शांती पूर्द रिश्यों को बनाया गया हैं जिसे देखने के लिए प्रते दिन सैकड़ों लोग यहां आते हैं बुलंद दर्वाजा भारत के उत्तर परदेश परांत में आगरा शहर से कुछ ही दूरी पर फतेपूर सिक्री नामक अस्थान पर इस्तित हैं यह एक दर्शनिया अस्मारक हैं बुलंद सब्द का अर्थ उचाया माहान होता हैं दुनिया का सबसे बड़ा परवेश द्वार बुलंद दर्वाजा ही हैं यह इतना बड़ा है कि इसे भव्य द्वार के नाम से भी जना जाता है यह लाल बलुव पत्थर से बना हैं जिसे सफेद संगमर्मर से बनाया गया है दर्वाजे के तोरण पर इसा मसी से संबंदित कुछ पक्तिया भी लिखे गई हैं जो इस परकार हैं यानि मर्यम के पुत्र इशु ने इस किले पे क्या लिखवाय था और उसका अर्थ क्या हैं इसे सुनते हैं यह संसार एक पूल के समान है इस पर से गुजरो आवर्षय लेकिन इस पर अपना घर मत बना लो जो एक दिन की आसा रखता है वह चिरकाल तक आसा रख शकता है जबकि यह संसार घंटे भर के लिए ही हैं इसलिए अपना समय प्रार्थना में बिताओ क्योंकि उसके सीवा सब कुछ अद्रिश्य हैं बुलंद धरबाजे से जुड़े कुछ रोचक तथ्या मुगल कालीन धरोहर बुलंद धरबाजे का निर्माड में बारे वर्षों का समय लगा था बुलंद धरबाजे में लगभग 400 साल पुराने अबनुसे बने विसाल की माड आज भी उसी तरह हैं इसके निर्माड में लाल बलुवा पत्थर का उप्योग किया गया था जिसके अंदरूनी भाग पर सफेद और काले संगमर्मर से नककर्षी की गई हैं यहां की सर्भूच इमारत बुलंद धरबाजा हैं जिसकी उचाई फूमी से 280 फीट हैं 1571 इसवी से 1585 इसवी तक फतेपूर सिकरी मुगल समराज्य की राजधानी थी सेर की दरगाह में परवेश करने के लिए इसी दरबाजे से होकर जाना पड़ता हैं इस दरबाजे का उपियोग प्राचीन काल में फतेपूर सिकरी के दच्छे पूर्वी परवेश द्वार पर गार्ड खाड़ा करने के लिए किया गया था बुलंद दरवाजे के पास लंगर खाने में खुदाई के दरान एक स्चिड़ी निकली इसके बाद जब अंदर तक देखा गया तो एक सुरंग मिली ऐसा अनुमान है कि यह सुरंग दुजरा किले के बाहर निकलेगा उत्तर परदेश के द्वारा संरचित इस इमारत का परवेश शूलक भारतिय लोगों के लिए 50 रुपया और विद्यशी परटकों के लिए 480 रुपया प्रतिव्यक्ति हैं इसको खोलने का समय सुगा आठ बजे और बंद होने का समय साम साथ बजे हैं इसे देखने का सबसे अच्छा समय नौमबर से मार्च के बीच का महिना होता हैं क्योंकि भारत में तक मान उस समय समान्यता रहता हैं यह इमारत दिल्ली से लगए 200 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित हैं दोस्तों यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा और हाँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगा आपको लायक कर देजिएगा और हाँ चैनल पर नए होईएगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और साथ ने बैल नौटिफिकेशन को भी ओन कर लिचेगा ताकि अगली वीडियो की जानकारी आपको मिल सके दोस्तो हम मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ अब तक के लिए जै हिंद जै भारत